हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि आपकी बिल्डिंग में एक छोटा सा क्रैक आपकी पूरी बिल्डिंग को कोलैप्स कर सकता है? जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, एक छोटा सा कंक्रीट क्रैक आपकी पूरी बिल्डिंग को गिरा सकता है, क्योंकि किसी भी बिल्डिंग के स्टील एनफोर्समेंट में जंग लगने का जो मेन कारण होता है वह है हवा और पानी, यानी कि मॉइस्चराइजर और ऑक्सीजन। अगर इन दोनों में से आपकी बिल्डिंग का स्टील रेनफोर्समेंट किसी के भी संपर्क में आ जाए तो फिर आपके पूरे बिल्डिंग के स्टील रेनफोर्समेंट में जंग लगना स्टार्ट हो जाता है, जो धीरे-धीरे फैलता रहता है, जो आपकी पूरी बिल्डिंग के स्टील रेनफोर्समेंट को ख़राब कर देता है। इसलिए मैं बोलता हूँ, एक छोटा सा कंक्रीट क्रैक भी आपकी पूरी बिल्डिंग के कॉलम या पूरी बिल्डिंग को कोलैप्स कर सकता है। अक्सर आपने देखा भी होगा कि Slab Casting के पाँच से छः घंटे बाद या नेक्स्ट डे आपको स्लैब में छोटे-छोटे क्रैक्स देखने को मिलेंगे, जिन्हें देखकर आप सोचते होंगे कि मेरे स्लैब में क्रैक्स क्यों आए, मुझसे ढलाई में कोई गलती हुई है, या मेरे स्लैब की कंक्रीट ख़राब हुई है, या सीमेंट ख़राब था, या फिर मुझे स्लैब तोड़ना पड़ेगा वगैरह वगैरह। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको आठ ऐसे कारण या रीज़न बताऊंगा जिस वजह से कंक्रीट में क्रैक आते हैं, क्योंकि अगर आपको यह नहीं पता होगा कि आपकी कंक्रीट में क्रैक कैसे आए हैं तो आप इन सबको कैसे अवॉइड करोगे। जी हाँ दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त जॉन सैनी, आप देख रहे हैं आपका अपना channel JoneSainiCivilTrainer. तो फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट और मेन कारण है कंक्रीट में क्रैक आने का टेम्परेचर। अगर कास्टिंग के समय आपका इन्वायरमेंटल टेम्परेचर ज़्यादा हाई है तो यह कंक्रीट के पानी को इवोपरेट कर देगा, जिससे कंक्रीट में प्लास्टिक श्रिंकेज होगी और प्लास्टिक श्रिंकेज के कारण कंक्रीट में क्रैक आएंगे। दूसरा है कंक्रीट का टेम्परेचर। दोस्तों, कंक्रीट का टेम्परेचर 26 डिग्री से 35 डिग्री तक ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा टेम्परेचर न हो, इस पर आपको ज़रूर ध्यान देना होगा। अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो इन सब से बचने के लिए आपको गर्म वातावरण में कास्टिंग नहीं करनी है। मतलब दोस्तों, यदि आपके यहाँ पर वातावरण ज़्यादा गर्म है तो आप Concrete Casting इवनिंग में या नाइट में या फिर आप मॉर्निंग में कर सकते हैं। नंबर दो, वाटर सीमेंट रेशो। जी हाँ फ्रेंड्स, कंक्रीट में क्रैक आने का दूसरा बड़ा कारण है वाटर सीमेंट रेशो। मीन्स दोस्तों, आपको डिजाइन मिक्स के हिसाब से ही कंक्रीट में वाटर मिक्स कराना है। जनरली होता क्या है कि मैसन ज़्यादा पानी डालने को बोल देते हैं, जिससे मैसन कंक्रीट को आसानी से स्लम कर सके। अब ज़्यादा पानी होने के कारण वह पानी फिनिशिंग के बाद ऊपर की ओर आ जाता है, जो कि बाद में क्रैक आने का कारण बन जाता है। इससे बचने के लिए आपको कंक्रीट ग्रिड या डिजाइन मिक्स की स्पेसिफिकेशन को फॉलो करना है।
अब बात करते हैं वाइब्रेशन की। तो दोस्तों कंक्रीट में क्रैक आने का इंपॉर्टेंट फैक्टर है वाइब्रेशन, क्योंकि कंक्रीट में ज़्यादा वाइब्रेशन करने से कंक्रीट में कोर्स एग्रीगेट नीचे बैठ जाता है और फाइन एग्रीगेट ऊपर आ जाता है, जिस वजह से क्रैक आ सकते हैं। तो कंक्रीट करते समय ज़्यादा वाइब्रेशन भी नहीं करना चाहिए, इसका भी हमें पूर्ण रूप से ध्यान रखना है। अब नंबर चार है सैंड में सिल्ट कंटेंट्स की परसेंस। मतलब दोस्तों जो सैंड आप कंक्रीट बनाने में यूज कर रहे हैं और अगर उसमें सिल्ट की मात्रा ज़्यादा है तो भी कंक्रीट में क्रैक आएंगे ही आएंगे, क्योंकि अगर कंक्रीट में सिल्ट ज़्यादा होगी तो यह कंक्रीट के साथ में एक प्रॉपर बॉन्ड नहीं बनने देगा, जिससे कंक्रीट बॉन्ड वीक हो जाएगा और कंक्रीट में क्रैक डेवलप होंगे। तो इसलिए आपको यह जरूर ध्यान रखना है कि आपके सैंड में सिल्ट पाँच या छः परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इस बात का भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। नंबर पाँच, स्टील टेम्परेचर एंड लुब्रिकेशन। अगर कंक्रीट कास्टिंग के समय आपके स्टील का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, जो अक्सर कर ज़्यादा धूप पड़ने पर हो जाता है, और आप उसी समय पर कास्टिंग करते हैं तो इससे बहुत हाई थर्मल एक्सपेंशन होगा, जिससे कंक्रीट में क्रैक आएंगे। दूसरी बात, अगर स्टील एनफोर्समेंट में शटरिंग ऑयल लगा हुआ है तो वह आपके कंक्रीट में बॉन्ड नहीं बनने देगा, जिससे क्रैक आ सकते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें कि आपके स्टील एनफोर्समेंट का टेम्परेचर ज़्यादा न हो और स्टील एनफोर्समेंट पर शटरिंग ऑयल भी न लगा हो। अब नंबर छः है टाइप ऑफ सीमेंट। जी हाँ, स्ट्रक्चर के मुताबिक ही आपके सीमेंट होनी चाहिए। इम्प्रॉपर या ज़्यादा पुरानी सीमेंट भी क्रैक का मेन कारण होती है, क्योंकि मान लीजिए अगर हम Slab Casting में रैपिड हार्डनिंग सीमेंट यूज़ करते हैं तो वह क्रैक डेवलप करेगी ही करेगी, क्योंकि स्लैब में कभी भी रैपिड हार्डनिंग सीमेंट यूज़ नहीं किया जाता। तो हमेशा स्ट्रक्चर या बिल्डिंग के हिसाब से ही सीमेंट होनी चाहिए। और सीमेंट टेस्टिंग को लेकर या सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग को लेकर या सीमेंट कैसे बनता है, इसको लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है तो दोस्तों जैसे कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आप यह वीडियो को देख सकते हैं। इसका मैंने लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब नंबर सात है less curing of concrete slab. Slab casting के नेक्स्ट डे से ही आपको मिनिमम पंद्रह दिन तक क्यूरिंग करनी ही करनी है। यदि आप अट्ठाईस दिन तक क्यूरिंग कर सकते हैं तो यह आपके लिए बेस्ट है। नंबर आठ है दोस्तों डिशटरिंग ऑफ फॉर्मवर्क। अगर आप स्लैब की डिशटरिंग जल्दी कर देते हैं तो वह भी क्रैक आने का बहुत बड़ा कारण होता है। इसलिए फ्रेंड्स आप हमेशा स्लैब की डिशटरिंग मिनिमम 21 दिन में करें और अगर आप 28 दिन में करें तो स्लैब के डिशटरिंग यह आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है।
तो दोस्तों, यह तो थी आठ वह बातें जो आपको सावधानी या आपकी समझदारी से आपकी स्लैब या आपके घर को किसी भी तरह का नुकसान होने से बचा सकती है या आपकी मदद कर सकती है आपके काम को सुधारने में। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी आने वाली और भी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। दोस्तों, वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।